अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आपके साथ शेयर किया था अपने हस्बैंड का लंच बॉक्स, जिसमें मैंने लोबिया बनाया था। तो मैंने आप लोग से ये भी कहा था कि मैं जल्द ही शेयर करूँगी इसकी recipe आपके साथ। तो लीजिए, हाजिर है मेरी recipe. तो स्वागत है आपका मेरे चैनल my little world में। तो आज मैं बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही सिंपल बना रही हूँ। तो सबसे पहले लेना है आपको लोबिया, इसको अच्छे से वॉश करना है, 5 से 6 घंटे सोक करके रखना है या ओवरनाइट रख सकते हो। यहाँ पे लिया है मैंने प्याज, जिंजर गार्लिक और टमाटर। तो ये इतना सारा नहीं जाएगा, ये दूसरी सब्जी के लिए है, तो आपके लिए एक प्याज और 2 टमाटर काफ़ी है अगर आप इतना लोबिया बना रहे हो तो। साथ में लिया है मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर, इलायची, लौंग, दालचीनी और जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली। इसको अच्छे से क्रश करना है, बस हल्का जैसे मोटा कूटना है। उसके बाद कुकर में ऐड किया है मैंने घी और साथ में मस्टर्ड oil, और उसमें ऐड कर दिया है क्रश किया हुआ जिंजर गार्लिक और सारे जो मसाले थे। बस इसको थोड़ी देर भून लेना है। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम प्याज, और प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। एक बार जब प्याज हमारा अच्छे से भून जाएगा तब इसमें ऐड कर देंगे हम कटे हुए टमाटर, और टमाटर को भी अच्छे से भूनना है। साथ में इसमें ऐड कर रही हूँ नमक और हींग। हींग मैं थोड़ा मसाले भूनते टाइम ही ऐड करती हूँ, पता नहीं मुझे ऐसा लगता है कि हींग जल जाएगा। तो बस थोड़ा जब टमाटर अच्छे से भून जाएगा तब इसमें ऐड करेंगे हम मसाले, जिसमें है हल्दी, साथ में है घर का बना हुआ सब्जी मसाला, धनिया पाउडर, कश्मीरी red chilli powder और साथ में घर का बना हुआ गरम मसाला, जो थोड़ा ही डालो तो बहुत अच्छा स्वाद आता है इससे। और बस मसाले अच्छे से भून लेने हैं हमें। और जब ये सब कुछ हमारा अच्छे से भून जाएगा तब इसमें सबसे लास्ट में ऐड करेंगे हम अपना सोक किया हुआ लोबिया, और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मसालों के साथ। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम पानी। अगर आप रोटी के साथ खा रहे हो तो थोड़ा थिक रखना, चावल के साथ खाना हो तो थोड़ा पतला कर सकते हो। और बस कुकर को कर देना है बंद और 3 से 4 सीटी आने देनी है। और लो जी, हमारा लोबिया तैयार हो चुका है। बहुत ही यम्मी लगता है ये, और साथ में हेल्दी तो बहुत ही है ये। पर इसको अच्छे से चेक कर लेना। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम तड़का। आप चाहो तो ऐसे भी खा सकते हो, बट तड़के से एक अलग ही स्वाद आ जाता है इसमें। तो तड़के के लिए हमने लिया है यहाँ पे घी, जिसमें ऐड किया है जीरा, साथ में एक सूखी लाल मिर्च, और इन दोनों को भूनने के बाद लास्ट में ऐड करना है हींग, और इसको ऐड करना है अपने दाल में। तो बस हमारा यम्मी सा दाल या लोबिया फ्राई तैयार हो चुका है। तो अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए thank you, Radhe Radhe, bye.